इस सीजन के आखिरी लीग मुकाबले मैच है सनराइजर्स हैदराबाद और मुंबई इंडियंस के बीच। सनराइजर्स हैदराबाद तो पहले ही प्लेऑफ रेस से बाहर हो गई थी, लेकिन मुंबई इंडियंस टॉप फोर में पहुँच सकते हैं। अबू धाबी में मुकाबला है, लेकिन इससे पहले बताना चाहेंगे कि इस प्रीव्यू की रिकॉर्डिंग हम केकेआर बनाम राजस्थान रॉयल्स होने वाला जो मैच है उससे पहले कर रहे हैं, यानी कि अगर वो मुकाबला केकेआर हार गई है तो फिर तो मुंबई इंडियंस को सिर्फ अपना मैच जीतना है और टॉप फोर में आ जाते हैं। लेकिन अगर वो मैच केकेआर जीत गई है तो मुंबई इंडियंस को ये मैच बहुत ही बड़े अंतर से जीतना पड़ेगा, तभी वो प्लेऑफ में पहुँच सकते हैं। इस पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। आप देख रहे हैं ESPNcricinfo T twenty time out. हमारे साथ कार्यक्रम में है गौतम गंभीर। गौतम, सबसे पहले चयन को लेकर यहाँ पर बात करते हैं, मुंबई इंडियंस से शुरुआत कर रहे हैं। जयंत यादव पिछले दो मैचेस खेले, अच्छा खासा प्रदर्शन रहा है। अब क्या करेंगे इस मैच में, क्योंकि ऑफ स्पिनर इतना इस लीग में दिखते नहीं है। राहुल चहर है आपके पास, कृणाल पांड्या है आपके पास।
राहुल चाहर, आपको एक विकेट टेकिंग ऑप्शन चाहिए, विकेट टेकिंग एबिलिटी जिसके पास हो मिडिल ओवर्स में, और वो आपको राहुल चाहर देते हैं। कृणाल पांड्या के साथ आप अगर जाएँगे तो एक और फिंगर स्पिनर, प्लस आपको इतनी बैटिंग चाहिए नहीं। जिमी नीशम नंबर सात पे बल्लेबाजी करते हैं, आठ पे कूल्टर नाइल बल्लेबाजी करते हैं, आप कृणाल पांड्या को कहाँ पर बल्लेबाजी कराएँगे, तो राहुल चाहर के साथ जाना चाहिए।
सनराइजर्स हैदराबाद का आखिरी ये मैच है सीजन का, पिछला मुकाबला भी वो जीत गए। सवाल यहाँ पे कई लोगों का मानना है और खासतौर पर सनराइजर्स हैदराबाद फैंस का कि क्या वॉर्नर को मिलनी चाहिए एक विदाई, एक फेयरवेल? इतने बड़े वॉर हॉर्स रहे हैं वो इस टीम के लिए, एक लेजेंड रहे हैं, क्या वो होगा? हालाँकि उनके ट्वीट से तो ऐसा आ, कुछ हमें अंदाजा लगा सकते हैं कि वो खेल चुके हैं अपना आखिरी मैच।
देखिए, बहुत बड़े-बड़े खिलाड़ियों को विदाई मिली नहीं है, और ऐसा नहीं है कि, और ये हम सब जानते हैं, शायद लेजेंड्स को भी नहीं मिली। ऐसे तो लेजेंड्स बहुत बड़ा वर्ड है, तो ये विदाई वगैरह का मुझे सिस्टम ऑनेस्टली समझ आता नहीं है। क्योंकि अल्टीमेटली आप मैच जीतने के लिए खेलते हैं, जो आपकी बेस्ट प्लेइंग है आप उसमें खिलाइए। अगर उसमें डेविड वॉर्नर की जगह बनती है तो बिल्कुल खिलाइए, अगर उसमें नहीं बनती डेविड वॉर्नर की जगह तो आप बिल्कुल मत खिलाइए। As simple as it gets, because ultimately विदाई देना सनराइजर्स का काम नहीं है, मैच जीतना सनराइजर्स का काम है।
और अच्छी आ, मुकाबला वो पिछला भी जीते हैं, आखिरी मैच भी एक ऑन अ हाई वो फिनिश करना चाहेंगे। मुंबई इंडियंस के लिए ओपनिंग है ईशान किशन की ताकत, ही हमें आंकड़े दिखा रहे हैं और बैटिंग पोजीशन से उनका हम प्रदर्शन देख रहे हैं इस आईपीएल में। जब भी आप देखें बतौर ओपनर वो जो 12 मुकाबले पूरे आईपीएल रिकॉर्ड अगर आप देखें तो उनकी जो एवरेज है वो बावन की है। बाकी पोजीशन में जब वो बल्लेबाजी करते हैं तो 21 उनकी एवरेज गिर जाती है। ये उनका ओवरऑल आईपीएल रिकॉर्ड है। क्या करेंगे गौतम, आप इनको ऊपर खिलाएँगे और अगर ये ओपन करते रहेंगे तो क्विंटन डिकॉक की फिर तो शायद जगह नहीं बनती।
देखिए, जगह बनेगी भी नहीं, क्योंकि ईशान किशन ने जिस तरीके से बल्लेबाजी करी शारजाह में, आप ईशान किशन के साथ ही जाएँगे, साथ ही में जिमी नीशम ने बढ़िया गेंदबाजी करी, उनके साथ जाएँगे। जैसे मैंने बोला, एक ही चेंज कर सकते हैं, वो जयंत यादव की जगह आप लेग स्पिनर को खिला सकते हैं। बाकी मुझे लगता है बैटिंग ऑर्डर भी सेम ही रहना चाहिए, जिस जो बैटिंग ऑर्डर शायद हार्दिक पांड्या नंबर चार पे उतरे थे, उसकी उनकी जगह आप कायरन पोलार्ड को भेज सकते हैं, वो थोड़ा आप शफल कर सकते हैं, बट मेरे हिसाब से प्लेइंग इलेवन में एक ही चेंज होना चाहिए, वो है राहुल चाहर।
राशिद खान का जादू हुआ कमजोर, ये भी हमें आंकड़े दर्शा रहे हैं और ये यूएई लेग बनाम भारतीय लेग में देख रहे हैं हम। इंडिया लेग में अच्छा प्रदर्शन था, उनकी औसत थी गेंदबाजी सत्रह की, ये जो यूएई लेग है यहाँ पर सत्ताईस की चली जाती है। पिछले मैच में जितने उनके रन गए, ये ऐसे आंकड़े जो आप ऐसे गेंदबाज के साथ एसोसिएट नहीं करते। क्या एक तो ये कारण है शायद कि SRH इतना नीचे, क्योंकि उनका एस बॉलर उतना पैनापन नहीं कर पा रहा जैसे पहले हमको देखने को मिला। क्या लगता है गौतम, क्या कारण हो सकता है?
देखिए, हर मैच में तो डॉन ब्रैडमैन ने भी हंड्रेड नहीं बनाया था, ये तो राशिद खान है, और राशिद खान और वो भी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में मुझे लगता है कमाल के गेंदबाज हैं। और राशिद खान के बारे में कोई मतलब बात करने की जरूरत है नहीं, ये इस साल नहीं कर पाए अगले साल आएंगे, ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में क्या पता करिश्मा कर दे अगले साल, फिर किस चीज भी फ्रेंचाइज अगर सनराइजर्स के लिए खेलेंगे तो फिर करिश्मा करेंगे। एक चीज लोग, लोग भूल जाते हैं कि जब राशिद खान अपनी पीक पे सबसे अच्छा परफॉर्म कर रहे थे जिस भी सीजन में, उनके साथ साथ भुवनेश्वर कुमार भी उतना ही अच्छा परफॉर्म कर रहे थे।
हाँ।
इस बार भुवनेश्वर कुमार का भी ग्राफ नीचे गया। तो जैसे बैटिंग पार्टनरशिप में होती है वैसे ही गेंदबाजी भी पार्टनरशिप में होती है। अगर आपके साथ के गेंदबाज उस तरीके की गेंदबाजी नहीं करेंगे तो वो आपके ऊपर भी रिफ्लेक्ट करता है। तो अगर भुवनेश्वर कुमार अच्छे रिदम में हो या फिर बाकी गेंदबाज अच्छे रिदम में हो तो आप राशिद खान को और इफेक्टिव देखते हुए नजर आएंगे और, और विकेट्स लेते हुए नजर आएंगे। क्योंकि कई बार ऐसा होता है जब आपको ये पता हो ऑपोजिशन को कि हमारे पास सोलह ओवर है, राशिद खान के हम चार ओवर पच्चीस चौबीस रन पे भी निकालते हैं तो शायद उतनी विकेट्स वो ले नहीं पाएंगे। लेकिन सडनली जब ऑपोजिशन को लगे हमारे पास सिर्फ इनके पास तो बारह ओवर क्वालिटी के हैं, तो फिर वो राशिद के अगेंस्ट भी अटैक करेंगे। कल ग्लेन मैक्सवेल ने किया नो डाउट, लेकिन उसके अलावा मुझे नहीं लगता राशिद खान के अगेंस्ट किसी ने भी इतना ज्यादा अटैक किया।
हाँ। तो जैसे गौतम आपने बात करी कि bowlers also hunt in pair, Rashid और हमने यहाँ पे भुवी की बात कर ली, लेकिन उनके पास एक नया हथियार है सनराइजर्स हैदराबाद के पास, उमरान मलिक, और उनकी जो तेज गेंदे उसने सभी को काफी एक्साइटेड किया है। हमने शुरुआत में बात की कि मुंबई को एक बड़ी जीत की जरूरत होगी, लेकिन ये जो बॉलिंग अटैक है, भुवी, होल्डर, उमरान मलिक, इनको मैं सबको एक साथ जोड़ूंगा, ये काफी कठिन सवाल पूछ सकते हैं इस मुंबई टीम से।
देखिए, अगर आप आरसीबी के सामने सवाल पूछ सकते हैं तो मुंबई इंडियंस के सामने भी सवाल पूछ सकते हैं। और एट द सेम टाइम मुझे लगता है कि पहले रन बनाने जरूरी है, या फिर अगर मुंबई पहले बल्लेबाजी करता है तो उनको रिस्ट्रिक्ट करना जरूरी है, और कितने में रिस्ट्रिक्ट करेंगे वो देखना होगा। साथ ही सबसे भुवी का रिदम मच बेटर था पिछले मैच में, साथ ही में उमरान मलिक जो आपको पेस देते हैं, तो आपका जो अटैक है वो बहुत वन डायमेंशनल हो गया। अब आपके पास स्विंग भी है, गति भी है और आपके पास राशिद खान भी है, तो बिल्कुल चैलेंज कर सकते हैं। एक टाइम पे लग रहा था कि सनराइजर्स मैच नहीं जीत सकती आरसीबी के अगेंस्ट, आरसीबी को हराया, ऐसा भी हो सकता है मुंबई इंडियंस को भी हरा दें।
गौतम, बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा के लिए। आप देख रहे थे ESPNcricinfo T twenty time out.